नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक उपाध्याय आप सभी का हार्दिक धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूं। जैसा कि आपको पता है कि दिल्ली में MCD चुनाव होने जा रहे हैं और चुनावी सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि माहौल जानने की, माहौल क्या है, और उस माहौल की मुहिम के तहत आज हम पहुंचे हैं। रेखा त्यागी जी हैं और वर्तमान में निगम पार्षद भी हैं। मैडम, आपसे जानना चाहेंगे हम, सबसे पहले तो आपका हमारे प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत हार्दिक स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग यहाँ तक आए और आ, मेरी मेरी बातों को, मेरे विचारों को आप जनता तक पहुँचाने का काम कर रहे हैं।
जी जी,
आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।
धन्यवाद मैडम। मैडम, मेरा पहला आपसे एक सवाल कि जैसा कि अब लगभग अप्रैल के में चुनाव हो जाएगा, ठीक है, तो बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ पे आपके वार्ड में दावेदारी कर रहे हैं, तो दावेदारी को लेकर और आपकी दावेदारी को लेकर थोड़ा सा जानना चाहेंगे कि क्या है।
देखिए, दावेदारी करना हर कार्यकर्ता का अधिकार है।
जी।
जिसने भी आम आदमी पार्टी के लिए काम किया है वो आम आदमी पार्टी से दावेदारी कर सकता है। इसमें कोई अलग या अनोखी या कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
आ, ये तो सबका अधिकार है, सब अपने अपने अधिकार का उपयोग कर रहे हैं।
जी जी।
गलत क्या कर रहे हैं, सब सही कर रहे हैं, करनी चाहिए सबको दावेदारी।
जी। जी। आ, मैडम, थोड़ा सा आपसे जानना चाहेंगे कि आपके वार्ड में आपने काफ़ी कार्य किए, हमने भी देखे हैं, काफ़ी काम कराए हैं, तो ऐसा कोई कार्य या ऐसी कुछ चीज़ें रह गई हों जो आपसे छूट गई हों और अगली योजनाओं में आप करना चाहेंगे?
हाँ, ये सवाल आपने बिल्कुल सही किया है कि अभी पाँच साल मुझे निगम पार्षद बने हुए हुए हैं और पाँच साल में मैं पच्चीस तीस साल का गड्ढा नहीं भर पाई हूँ।
जी। जी। जी जी जी।
अभी बहुत इच्छा है, बहुत एनर्जी है काम करने की कि अभी तो सिर्फ सड़कें, नालियाँ, सफाई व्यवस्था, मोहल्ला क्लिनिक और जगह जगह जो कूड़े के अंबार लगे रहते थे उनको हटवाया।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब इस तरीके के काम करे हैं और लोगों को आधार कार्ड, पहचान पत्र और लेबर कार्ड, जिस तरीके की भी कोई दिक्कत आती है तो मैं ऑफिस में कैंप लगवाती हूँ।
जी।
अभी इन्हीं कामों को कर पाई हूँ।
हम्म।
अभी बहुत कुछ करने की इच्छा है, करना चाहती हूँ वार्ड के लिए।
जी। हम्म।
जैसे वार्ड के अंदर एक भी लाइब्रेरी नहीं है।
जी जी।
आ, हमारे यहाँ पे बेसिकली लड़के तो बहुत दूर दूर भी चले जाते हैं, लड़कियों को बहुत दिक्कत है।
जी जी। जी।
तो मैं चाहती हूँ कि अपने वार्ड में दो लाइब्रेरी भी बनाऊँ।
यही सवाल मैं आपसे करने वाला था कि लड़कियों को जो है बहुत दिक्कत है पढ़ाई की को लेके।
देखो, दिक्कत वैसे तो स्कूल है, गवर्नमेंट के अच्छे बड़े स्कूल हैं, वार्ड के अंदर तीन स्कूल भी आते हैं,
हम्म। उनको एक पढ़ने का कुछ ऐसा जगह नहीं मिल पाती जहाँ एकांत हो गया अपना पढ़ाई हो।
लेकिन जो बात आप महसूस कर रहे हो उससे पहले मैंने भी महसूस करी है कि लाइब्रेरी ख़ासतौर से लड़कियों की, लड़कियों के लिए सिलाई सेंटर और जिसमें ब्यूटी पार्लर का कोर्स कराया जाता है उस तरह के सेंटर, ये छोटे छोटे मतलब चीज़ों को खोलने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि हमारे यहाँ पे हर क्लास के लोग रहते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा आ, मतलब ऐसे लोग रहते हैं कि जहाँ पैसे की बहुत कमी है, काम धंधे लोगों के पास है नहीं, नौकरियाँ हैं नहीं, और जो छोटे छोटे फैक्ट्रियाँ, छोटी छोटी दुकानें, ऐसे काम बेचारे रेहड़ी पटरी इस तरीके के लगा लगा के अगर कोई काम करता है तो भाजपा में बैठी हुई MCD में बैठी हुई भाजपा की सरकार उनको इन कामों को ईमानदारी से करने नहीं देना चाह रही है।
जी। जी। हम्म। जी। जी। हम्म। जी। हम्म। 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 जी जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हर जगह पहुँच जाते हैं MCD के लोग, धमक जाते हैं, भाजपा का डंडा तगड़ा है, उनकी जेबें बहुत बड़ी बड़ी हैं, तो वहाँ पे पहुँच जाते हैं लोग कि आपका चालान कटेगा, आपने ये नहीं दिया, आपने ये नहीं दिया।
हम्म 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 हम्म। राइट राइट। जी जी। हम्म। हम्म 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 हम्म।
अरे वो भोले भाले सीधे साधे लोग क्या करें, उन्हें पता ही नहीं।
हम्म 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 हम्म।
तुम सिस्टम को इतना सिंपल करो कि वो एक किसी भी चीज़ का लाइसेंस फैक्ट्री चला रहा है तो आप उसको इतना सिंपल करो कि वो जाके आसानी से एक लाइसेंस ले सके और ईमानदारी से काम कर सके।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन हर काम में चोर बाजारी, इंसानों को जो बेचारे सीधे लोग हैं उनको चोरी करने पे मजबूर कर रहे हैं ये भाजपा शासित MCD.
हम्म। हम्म। हम्म हम्म मैडम जैसा हमने लोगों से बात की तो आपने ये चीज़ जो आप कह रहे हो कि एक रिश्वतखोरी का माहौल था, ठेली वाले पटरी वालों को परेशान किया जाता, तो आपने इसमें अच्छा काम किया, लोग बता भी रहे हैं कि अब जो हमारे साथ पहले होता था वो नहीं होता है, तो इसमें आपको कुछ दिक्कतें आई ऐसा करने में?
हाँ। देखिए, दिक्कतें तो जब आप सच्चाई के रास्ते पे चलोगे तो दिक्कतें तो दिक्कतों से भरा पड़ा है सच्चाई का रास्ता, लेकिन बात यह है कि आप उस पर कितने टिके हुए हो और कितनी ताकत के साथ उन चीज़ों का मुकाबला कर रहे हो।
जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो मैंने अपने वार्ड के अंदर जहाँ भी रेहड़ी पटरी वालों से घूसखोरी ली जाती थी, MCD के लोग बहुत बुरे हालात पैदा करते थे, तो आप कहीं भी चले जाएं, किसी दुकान पे चले जाएं, किसी रेहड़ी पटरी वाले से पूछ लें, आप कहीं भी जाएंगे आपको अब इस तरीके का माहौल नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। हम्म। हाँ, इसमें मैडम हम्म हम्म राइट।
क्योंकि मैंने खुद घूम घूम के ना इलाके में, बाजारों में, दुकानदारों के पास सब जगह घूम घूम के मैंने लोगों को अवेयर किया कि इन लोगों को आप मुंह मत लगाओ, ये अगर डरा धमका के पैसा लेते हैं तो आप सीधा मुझे बताओ।
हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म।
हर रेहड़ी वाले को मैंने अपना नंबर बांटा, तो मैं कामयाब हुई काफ़ी हद तक।
हम्म हम्म हम्म। मैडम इसमें जो हमने पाया था कई जगह हमने देखा, हमने उस पर रोक लगाने की कोशिश की, हमने खुद अपने मन से, इसमें पुलिस महकमा भी उनके साथ शामिल था।
देखिए, पुलिस महकमा तो ना तो आ, हमारे अंडर में आ रहा है, ना काउंसलर की इतनी पावर है कि वो पुलिस महकमे पे ज़्यादा दबाव बना सके।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
पुलिस केंद्र के अंदर आती है, तो वहाँ MCD में तो हम काउंसलर हैं, वहाँ हम दबाव भी बना के काम करवाना जानते हैं, लेकिन पुलिस क्योंकि हमारा पार्टी नहीं है, हम उनको कुछ नहीं कह सकते, ना उनके ऊपर हमारा कोई अंकुश है।
हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म।
तो पुलिस वालों का काम तो पुलिस वाले जाने, जनता जाने और केंद्र सरकार जाने, हमारी उन पे कोई लगाम नहीं है।
हम्म। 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 मैडम अ, कोई ऐसा कार्य जो आपकी नज़र में हो और वो आपने बेस्ट किया हो, कोई ऐसा काम जानना चाहेंगे और उसमें क्या समस्याएं हैं वो भी जानना चाहेंगे।
देखिए, बेस्ट तो मेरे यहाँ पे बहुत सारे काम ऐसे बेस्ट हुए हैं कि ये दिल्ली का सबसे पहला ऐसा वार्ड है कि जब लाइटें लगाने का नंबर आया, यानी कि जब पूरी दिल्ली में लाइटें बदलवाई जानी थी, क्योंकि मेंटेनेंस डिपार्टमेंट काम करना बंद कर दिया था मेंटेनेंस ने, लाइटें ठीक नहीं हो रही थी, पूरे के पूरे वार्ड अंधेरे में पड़े हुए थे।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो उस टाइम पे दिल्ली में सबसे पहले अपने वार्ड में मैंने लाइटें लगवाई।
हम्म हम्म।
लगी वो एक कंपनी के थ्रू हैं, क्योंकि इन्होंने हर कंपनी को ठेका सारे कामों के लिए, सारे कामों के लिए MCD ने प्राइवेट लोगों को ठेके दे दिए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो सबसे पहले दिल्ली का ऐसा वार्ड है जिसमें लाइटें लगवाने का काम मैंने किया।
हम्म।
और आज मेरे जो बची कुची थी चीज़ें, तो वो आ, हमारे माननीय मंत्री गोपाल राय जी के द्वारा जो मुख्यमंत्री फंड से लाइटें मिली, वो सारे में लाइटें लग गई।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो पहला ऐसा वार्ड है जिसमें इतनी ज़्यादा रोशनी है कि कहीं आपको कोई कोना अंधेरे में मिलेगा नहीं।
हम्म हम्म।
तो एक काम तो यही सबसे बेहतर किया। दूसरा काम इससे भी बड़ा किया कि हमारे वार्ड में जब मैं निगम पार्षद बनी तो हमारे वार्ड में तीन बहुत बड़े बड़े कूड़े के अंबार लगे हुए थे, कूड़ा घर थे, तीन थे।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
यमुना विहार के कोने पे था, गोंडा चौक पे था और इधर नूरेलाही पेट्रोल पंप के पास था।
हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 राइट राइट।
तो बहुत दिक्कतें आई और नूरेलाही पे तो इतना ज़्यादा था पेट्रोल पंप के सामने कि तीन चार विधानसभाओं का कूड़ा यहीं आता था।
हम्म। बहुत ज़्यादा था, बहुत ज़्यादा था। हम्म। हम्म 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 हम्म।
और पता नहीं क्या साठ गांठ करके एक ही इसमें, और जबकि ये इतना रिहायशी इलाका है, इतने रहने वाली आबादी यहाँ पर रहती है, बहुत परेशान थे लोग, मकान बेच बेच के जा रहे थे यहाँ से।
हम्म। बहुत। हम्म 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 हम्म।
लेकिन उस कूड़े घर को माननीय मंत्री जी के आदेशानुसार उनके सहयोग से इसको मैं यहाँ से हटवा पाई।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और सभी कार्यकर्ताओं ने, जो भी आम आदमी पार्टी के लोग हैं, और उन्होंने बहुत सहयोग, दिन रात वहाँ डंडा लेके खड़े रहे मेरे साथ कि अगर कोई यहाँ बदतमीजी करता है या कोई यहाँ इस तरीके से कूड़ा डालता है तो उसको समझाने का काम करते थे और ताकत का इस्तेमाल करना पड़ता था तो थोड़ा बहुत डराते भी थे।
जी। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। बहुत अच्छा। हम्म। हम्म। जी जी।
लेकिन वहाँ आज आप देखो कि ऐसी जगह पे जहाँ से बीमारियों का लोगों को, इलाके के लोगों को बीमारी मिलती थी, आज वहाँ इलाज मिल रहा है, वहाँ मोहल्ला क्लिनिक खुलवा दिया मंत्री जी ने, इससे बढ़िया और क्या बात हो सकती है।
हम्म। हम्म। इलाज में। जी जी। हम्म। राइट राइट।
तो मेरा वार्ड इस वक्त ढलाव घर मुक्त है, यहाँ एक भी ढलाव घर इस वार्ड के अंदर नहीं है।
हम्म। हम्म। नहीं नहीं। मैडम जैसे आम आदमी पार्टी कह रही है कि अब की बार MCD में भी आम आदमी पार्टी, एक समस्या है, यदि आप आते हैं MCD में पूरा पूरे बल के साथ, तो एक बहुत बड़ी समस्या है दिल्ली की, मैं आपसे भी उसको शेयर करना चाहूँगा। यदि कोई इस बॉर्डर से आता है, गाजीपुर बॉर्डर से, तो वहाँ जनता का स्वागत जो है कूड़े का ढेर करता है।
हाँ।
अगर उधर से आएगा हरियाणा की तरफ से, तो आपके जो नांगलोई रोड है, इसके ऊपर करनाल वाला जो बाईपास है, वहाँ कूड़े का ढेर जनता का स्वागत करता है।
हाँ, बिल्कुल सही बात है।
तो आप आते हैं पूरा दिल्ली में तो क्या रहेगा इन चीज़ों के लिए?
देखिए, दिल्ली के अंदर आपने बताया कि चारों तरफ से, जैसे मेरे वार्ड में था कि कोई भी अगर दूसरे वार्ड से या दूसरी जगह से लोग आते थे तो मेरे वार्ड के अंदर भी कूड़े के ढेर से ही उनका स्वागत होता था।
कोई बाहर से व्यक्ति आता है राज्य से। हम्म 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 हम्म
लेकिन आ, मैं अपने लोगों को इस कूड़े के ढेर की जो सौगात थी उसको हटा पाई, तो ये मेरे लिए और इलाके के लिए भी बड़ी अच्छी बात है।
हम्म जी।
ऐसे ही पूरी दिल्ली के अंदर चारों तरफ से कूड़े के अंबार, कूड़े के पहाड़ में जो गाजीपुर की आप बात कर रहे हैं, मैं खुद स्टैंडिंग कमेटी मेंबर थी उस वक्त, तो उसमें तीन लोग उसमें दब के मर गए थे, उनकी मौत हो गई थी कूड़े के ढेर में।
हम्म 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 जी जी जी। हम्म हम्म हम्म
तो ये हमारे देश का दुर्भाग्य नहीं तो क्या है, दिल्ली देश की राजधानी है और कूड़े के ढेर में लोग मर रहे हैं दब के, कूड़े का इतना ऊंचा पहाड़ बन गया।
हम्म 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 हम्म
इनके पास इस कूड़े के पहाड़ को ख़त्म करने का कोई उपाय नहीं है, कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, कोई ऐसे इंजीनियर नहीं है कि जो इन चीज़ों का निदान कर सके।
हम्म जी। हम्म हम्म
आज देखिए देश कहाँ पहुँच रहा है।
हम्म
हमारे प्रधानमंत्री जी डिजिटल इंडिया की बात करते हैं और एक तरफ MCD में भाजपा की सरकार है और वहाँ पर इनके पास कूड़े के ढेरों को हटाने के लिए कोई रास्ता नहीं है।
हम्म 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 हम्म
तो ये भाजपा के लिए बहुत बड़ी शर्मिंदगी का कारण बने हैं और हमने इस बात की आम आदमी पार्टी के पार्षदों ने पुरजोर आवाज़ भी उठाई है।
हम्म जी जी।
और अब आगे आम आदमी पार्टी की सरकार आती है तो जैसे दिल्ली के मुख्यमंत्री, बहुत ही लोकप्रिय मुख्यमंत्री देश के माननीय श्री अरविंद केजरीवाल जी ने दिल्ली की जनता को पानी की, बिजली की, स्कूलों की, अस्पतालों की, पेंशन की, तीर्थ यात्रा योजना की और लेबर कार्ड की, लॉकडाउन में चाहे ऑटो चालकों को पाँच पाँच हज़ार रुपये देने की बात हो और या दिल्ली के श्रमिकों को बेरोजगारी के कारण पाँच पाँच हज़ार रुपये उनके खाते में देने की बात हो, या दोनों टाइम दिल्ली की जनता के लिए जो असहाय लोग हैं उनके लिए दोनों वक्त का खाना सरकारी स्कूलों में बंटवाने का काम किया हो, या सूखा राशन लोगों को फ्री देने का काम आज तक भी चल रहा है।
हम्म हम्म जी जी। हम्म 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 जी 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 हम्म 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 जी हम्म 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 जी।
क्योंकि अरविंद जी इस बात को मानते हैं कि अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से डगमगा गई, लोगों के पास काम धंधे नहीं है, तो आज तक भी राशन लोगों को फ्री में दिया जा रहा है जिनके पास राशन कार्ड है।
हम्म नहीं है हम्म हम्म
और उससे भी बड़ी बात, अरविंद जी के संज्ञान में जब ये बात आई कि राशन कार्ड बहुत सारे लोगों के पास नहीं है, तो आधार कार्ड से दिल्ली के लोगों को फ्री राशन देने की योजना बना डाली और आज की तारीख में भी दिल्ली के लोग आधार कार्ड से भी फ्री राशन ले रहे हैं।
जी जी। हम्म
तो इतने काम जब आम आदमी पार्टी की सरकार सत्ता में आते ही कर सकती है, तो फिर ये कूड़े के पहाड़ तो क्या चीज़ है।
जी।
आम आदमी पार्टी की सरकार आते ही इनके ऊपर युद्ध स्तर पे काम होगा और दिल्ली को बिल्कुल पेरिस बनाया जाएगा, क्योंकि सारा साफ सफाई का काम केवल और केवल MCD का होता है।
हम्म। हम्म।
तो आम आदमी पार्टी जब सत्ता में आएगी तो बहुत सारे ऐसे काम हैं जिनसे आज दिल्ली की जनता त्रस्त है, उन सब चीज़ों पे काम होगा।
मैडम एक आखिरी सवाल मेरा आपसे, और थोड़ा तीखा कड़वा सवाल है <laughs> जो मैं हर किसी से पूछता हूँ।
कड़वा मुझे कड़वा झेलने की बहुत आदत है।
जी, कि दोबारा चुनाव है, नई योजना आएगी, तो दोबारा जनता, गरीब जनता आपको ही अपना प्यार क्यों दे और दोबारा आपको क्यों चुने?
देखिए, हाँ, बहुत अच्छा सवाल है, कड़वा नहीं है ये तो बहुत मीठा सवाल पूछा आपने कड़वा कह के।
हम्म।
देखिए, दोबारा जनता मुझे क्यों चुने, उसके पीछे का कारण है कि पाँच साल के अंदर लोग तो इलेक्शन के वक्त दूसरी पार्टियों के लोग बाहर निकल के आते हैं, दो महीने पहले दबा के इलाकों में घूमना शुरू करते हैं, रैली शुरू करते हैं, प्रचार शुरू करते हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
ईमानदारी की बात यह है, आप मेरे क्षेत्र के किसी भी व्यक्ति से जाके पूछेंगे तो वो आपको ज़्यादा बेहतर बता पाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक दिन भी मैं अपने घर में नहीं बैठी, एक भी छुट्टी मैंने पूरे टाइम में नहीं ली पाँच साल के अंदर।
हम्म। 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 हम्म।
मेरा रूटीन नौ बजे घर से निकलने का है और रात को ग्यारह बजे घर में जाने का आज भी है और पहले भी था।
हम्म। हम्म।
तो कैसा आराम होता है, कैसी छुट्टी होती है, आम आदमी पार्टी के पार्षद इस बात को जानते ही नहीं है।
हम्म।
और दूसरी बात कि जनता के साथ सहयोग करके मैंने हर वो मुमकिन काम को करने की कोशिश करी है कि जिससे छोटे-छोटे कामों से लोग परेशान होते हैं।
हम्म। जी।
मेरा ऑफिस यहाँ पर दुनिया के ऑफिस दो घंटे चार घंटे खुलते होंगे, शक्ल दिखाई, साइन करे, निकल गए।
हम्म हम्म हम्म। जी।
लेकिन मेरा यहाँ पे नौ बजे से लेके और ग्यारह बजे तक अगर मैं यहाँ पर हूँ तो मैं यहीं मिलूंगी आपको ऑफिस में, या मैं इलाके के अंदर मिलूंगी या किसी मीटिंग में मिलूंगी।
हम्म। जी। एक दो सवाल और करूँगा कि हमने भी देखा है काफ़ी आपको धरने वगैरह में, तो ऐसी कौन सी चीज़ है या कोई ऐसी चीज़ खाते हो, इतनी एनर्जी कहाँ से आती है आपके अंदर?
देखो, ये जनता का प्यार है, ये इतना प्यार और इतना सम्मान मुझे इलाके के लोगों ने दिया है और पार्टी के कार्यकर्ताओं ने इतना सहयोग किया है कि ये उन्हीं की ताकत है, उन्हीं की एनर्जी है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
वरना एक इंसान की क्या उसकी अपनी हैसियत है कि वो इतनी बड़ी कुर्सी पे बैठ जाए।
हम्म।
इस उसको कार्यकर्ता बनाते हैं और जनता बनाती है।
हम्म।
तो मैं तो आपके चैनल के माध्यम से अपने क्षेत्र की जनता का भी हाथ जोड़ के शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि पाँच साल में मुझे जितना प्यार दिया, जितना प्यार दिया, मैं आप लोगों का एहसान शायद ही कभी उतार पाऊँ।
हम्म। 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 जी जी। हम्म। हम्म।
और मेरे क्षेत्र के आम आदमी पार्टी के कर्मठ जुझारू कार्यकर्ता जिन्होंने निस्वार्थ पार्टी की सेवा करी, निस्वार्थ इलाके की सेवा करी और कंधे से कंधा मिला के इलाकों के अंदर, गली मोहल्ले के अंदर छाए रहे, लोगों के काम कराते रहे, हर तरीके से लोगों के काम कराए।
हम्म। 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 हम्म।
मेरे ऑफिस पे आधार कार्ड का कैंप अभी 20 दिन तक लगातार चला और ऐसे ऐसे चार कैंप मैंने लगवाए लगातार, क्योंकि आधार कार्ड की सबसे बड़ी समस्या लोगों के सामने आती है।
हम्म हम्म। हम्म। राइट राइट राइट।
बाहर जाओ तो औने पौने पैसे लेके लोग काम करते हैं।
राइट हम्म।
तो उस आधार कार्ड के कैंप में हमारे, मेरे वार्ड के कार्यकर्ता इतनी मेहनत करते थे, लोगों के फार्म भरना, उनको सही गाइड करना।
हम्म। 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 हम्म।
अब सीधे साधे भोले भाले लोग हैं, उनको नहीं पता इन सब चीज़ों का।
राइट राइट। तीन तीन सौ चार चार सौ रुपये लेते हैं। हम्म हम्म।
तो यहाँ पर कार्यकर्ताओं की बदौलत मैं इतने बड़े बड़े कैंपों को सफल बना पाई। तो मैं कार्यकर्ताओं का भी बहुत हाथ जोड़ के दिल से नमन करती हूँ, धन्यवाद करती हूँ कि मेरे साथ कंधे से कंधा मिला के काम करते हैं।
एक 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 मैडम कोई एक ऐसी आपकी पर्सनैलिटी में कोई ऐसी एक चीज़ जो आपको अपने आप में अच्छी लगती हो एक। हम्म।
मुझे कोई देखो अपने आप को तो बहुत सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं और ये तो आप या तो आप अपने आप से पूछो कि मुझमें क्या अच्छा है, या आप मेरे क्षेत्र की प्यारी जनता से पूछो कि मुझमें उन्हें क्या अच्छा लगता है जो मुझे पसंद करते हैं और मुझे इतना प्यार देते हैं।
हम्म। जी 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 जी। हम्म। राइट राइट। जी मैडम एक अंत में छोटा सा आपके जो वार्ड की जनता है जो युवा है महिलाएँ उनको कोई संदेश?
देखिए युवा को तो मेरा एक ही संदेश है कि वक्त ऐसा चल रहा है कि आप पढ़ लिख के भी बेरोजगार बैठे हो, तो मेरा तो ये मानना है कि जिस तरीके से अब दिल्ली सरकार ने स्कूलों के अंदर हर तरह के प्रोग्राम और वहीं से रोजगार भी निकलता है, जो अब मनीष सिसोदिया जी ने दिल्ली के अंदर युद्ध स्तर पे जगह जगह कॉलेज खोले हैं, जगह जगह ऐसी टेक्नोलॉजी आ रही हैं कि उनमें आप ज़्यादा इंटरेस्ट लो और आप आ, कहना मनीष सिसोदिया जी का कि नौकरी मांगने की बजाय नौकरी देने वाले बनो, तो आप फुल एनर्जी के साथ अपने फ्यूचर को ब्राइट करो।
जी। हम्म। हम्म।
मेरा आप सब बच्चों को, युवाओं को बहुत बहुत आशीर्वाद है। आम आदमी पार्टी को जो इतना प्यार और सपोर्ट मिल रहा है, ये यूथ की बदौलत मिल रहा है, तो मैं इनको भी बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, बहुत बहुत आशीर्वाद देती हूँ पूरे यूथ को।
जी जी।
और साथ ही जो महिला शक्ति है, देखिए महिलाओं के हाथ में सबसे पहले झाड़ू आती है आँख खुलते ही, तो महिला शक्ति की बदौलत आम आदमी पार्टी का परचम इस कदर लहरा रहा है कि आज दिल्ली में है और अब देश में लहराने की तैयारी है।
हम्म। हम्म राइट राइट। हम्म।
अभी चार पांच राज्यों में जो चुनाव चल रहे हैं, आप देखिए कितने बहुमत के साथ सरकार बनाते हैं जगह जगह। और उसके बाद पूरे देश की महिलाओं को मेरा संदेश है कि अरविंद केजरीवाल जी आपके भाई हैं, आपके बेटे हैं, जिस तरीके से बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा करा रहे हैं तो महिलाओं को भी फ्री में बसों में सेवा भी करा रहे हैं और साथ ही उसमें मार्शल इसलिए छोड़ रखे हैं कि उनकी माताओं को, बहनों को, बच्चियों को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो।
जी। बसों में। जी।
तो ऐसे अपने भाई को, ऐसे अपने बेटे को आप लोग इसी तरीके से आशीर्वाद बनाए रखें और पूरे देश में जम के झाड़ू चलाएं जैसे चली रही है।
जी।
और आने वाले MCD के चुनाव में एक तरफा मेरी महिलाओं से अपील है कि आप एक तरफा जैसे पहले झाड़ू को आप लोगों ने चलाया और गंदगी को हटाया, ऐसे ही आने वाले चुनाव में भी आप झाड़ू खुद भी चलाएंगी और अपने पड़ोसियों से और परिवार से भी जम के चलवाएंगी।
हम्म हम्म। आ, मैडम का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं जैसा कि मैंने कुछ सर्वे भी किया था तो कुछ लोग हमें मिले जिन्होंने कुछ बताया कि भाई मैडम के अंदर थोड़ी सी नेगेटिविटी, लेकिन मैं सामने बैठा हूँ, मेरी बात नहीं है, बहुत अच्छा नेचर है, कोई नेगेटिविटी हमें नज़र नहीं आई रियलिटी में। मैडम का नेचर बहुत अच्छा है, कोई भी व्यक्ति इनसे मिल सकता है और ऐसे ही लोगों को और भी राजनीति में आगे जाने की ज़रूरत है और आना भी चाहिए। एक चलते चलते आखिरी क्वेश्चन हाँ या ना में लेता हूँ। मैडम, आने वाली विधानसभा में आपकी कोई दावेदारी रहेगी?
देखिए, हमारी विधानसभा में अभी तो निगम का चुनाव है, निगम की बात करते हैं, और विधानसभा में तो हमारे माननीय मंत्री गोपाल राय जी हैं और हमारे क्षेत्र का सौभाग्य है कि हमें ऐसा देश का ऐसा लीडर हमें मिला हुआ है कि जिनके सामने हम तो बहुत छोटे से सिपाही हैं, एक कार्यकर्ता हैं उनके, तो हमारी तो क्या बिसात है कि कहीं उनके सामने।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। नहीं, अगर पार्टी देना चाहेगी आपको जिम्मेदारी तो लेंगे।
देखिए, पार्टी देना चाहेगी तो लेने को तो कोई मना नहीं कर सकता, लेकिन हमारे हमारे क्षेत्र को माननीय मंत्री जी जैसा लीडर मिला हुआ है तो हमें उसकी ज़रूरत नहीं है कि मंत्री जी हमारे क्षेत्र के लिए और पूरी दिल्ली के लिए बेहतर काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
हम तो चाहते हैं आने वाले समय में भी हमारे वही विधायक रहें, जन्मों जन्मों तक वही रहें, और जनता भी चाहती है यही कि माननीय मंत्री जी गोपाल राय जी यहाँ के विधायक रहें।
जी। मैडम धन्यवाद, और हमारी तरफ से बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं कि आप ऐसी गरीब लोगों की मदद करते रहें और रेखा त्यागी जी से आप मिले, ऐसे ही लोगों को राजनीति में रहना चाहिए। इन्हीं शब्दों के साथ मैं धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।